भाजपा ने पिछले नौ साल में झूठ के अलावा और कुछ नहीं किया है। आपने बिहार में भी थोड़ा बहुत उन्हें आंशिक रूप से झेला है, हम दिल्ली में बैठ करके उन्हें झेल रहे हैं। उन्होंने झूठ बोलने के अलावा कुछ नहीं किया है। अभी मोदी जी ने बोला ना आपके यहां दरभंगा में एम्स वाला मामला, मतलब कहीं कुछ है ही नहीं और एम्स बन के तैयार हो गया। यह है भाजपा की राजनीति। वो भाजपा के एक नेता एक गांव में पहुंचे अखिलेश भाई, उन्होंने ग्रामीणों को इकट्ठा किया, बड़े भोले भाले लोग थे, बिल्कुल बोध गया की तरह। इकट्ठा किया ग्रामीणों को, बोले बताओ तुम्हारी क्या समस्या है, मैं भाजपा का मंत्री हूं, मैं समस्या समाप्त कर दूंगा तुम्हारी। तो ग्रामीणों ने, भोले भाले लोग, उन्होंने कहा कि साहब हमारी दो समस्या है। तो बोले बताओ। तो उन्होंने कहा पहली समस्या सर हमारी ये है कि हमारे यहां हॉस्पिटल नहीं है, डॉक्टर नहीं है। तो भाजपा के मंत्री जी ने फोन निकाला और नंबर डायल किए, पता नहीं कहां और पता नहीं क्या बोला। बोले ठीक है लो, मैंने तुम्हारी पहली समस्या हल कर दी, बताओ दूसरी समस्या क्या है। तो सामने से एक ग्रामीण बोला साहब इस दूसरी समस्या यह है कि इस गांव में एक भी मोबाइल का नेटवर्क नहीं है। तो इस तरह से राजनीति चल रही है भाजपा की, झूठ बोलने के अलावा कुछ नहीं किया। नारा क्या था? बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार मोदी सरकार, सुना था ना? और फिर इस नारे को उन्होंने ऐसा घुमा घुमा के मारा हमारे आपके ऊपर कि जो गैस सिलेंडर चार सौ रुपए का था उसे कितने का कर दिया? बारह सौ का। और फिर इन दिनों क्या किया, दो सौ सब्सिडी दे दी। मतलब पहले आठ सौ लूटो और उसके बाद दो सौ दे करके कहो कि खुश रहो। मैं तो शायर हूं, एक बार चंबल में Mushaira हुआ, डाकुओं के इलाके में, डाकुओं ने Mushaira कराया, बड़ी इज्जत दी, शायरी सुनी और बाद में सारे शायरों को जो पेमेंट कहा था वो पेमेंट भी दिया। और पेमेंट देने के बाद ला करके चंबल की सरहद के बाहर छोड़ दिया। सारे शायर बहुत खुश कि जो सबको लूटते हैं हम उनसे आज लेकर के आ रहे हैं, उनसे पेमेंट लेकर के वापस आ रहे हैं। जब दो चार किलोमीटर निकल गए तो डाकू फिर पलट के वापस आए और जो दिया था और जो पहले से पास में था सारा का सारा लूट लिया। इस घटना को आप उससे मत जोड़िएगा। तो शायरों ने कहा भैया ये क्या, आपने अभी तो इज्जत दी, फिर पेमेंट दिया, फिर सारा लूट भी ले रहे हैं, जब लेना था तो दिया क्यों? तो डाकू ने कहा देखिए भाई, वो हमारी मेहमान नवाजी थी, ये हमारा काम है, अपना काम तो करना पड़ेगा हमें। तो सरकार अपना काम करने से नहीं चूक रही है, पहले आपसे आठ सौ लूटती है, फिर दो सौ दे के कहती है अब चलो लगाओ नारा, खुश हो जाओ। वो पेट्रोल डीजल जो अट्ठावन रुपए लीटर था आज सौ रुपए के पास पहुंचा दिया। ये सरकार वो सरकार है जो अपनी पसंद की फिल्मों पे टैक्स माफ करती है लेकिन कफन पर जीएसटी लगाती है। ये सरकार वो सरकार है जो अपनी पसंद की फिल्मों को रियायत देती है लेकिन पेंसिल पर जीएसटी लगाती है। ये सरकार वो सरकार है जो आटा, चावल, दूध, दही, पनीर, छाछ, लस्सी, किस चीज पर जीएसटी नहीं लगा दी इस सरकार ने।
ये उद्योगपतियों की सरकार है, ये अमीरों की सरकार है, ये गरीबों की सरकार नहीं है। और फिर उसको, उससे ध्यान हटाने के लिए आपको उलझा किसमें देंगे? हिंदू में, मुसलमान में, सिख में, ईसाई में। मैं आपसे यह अनुरोध करना चाहता हूं कि राहुल गांधी जी की जो भारत जोड़ो यात्रा है वह इसीलिए थी। मीडिया के एक साथी ने मुझसे पूछा कि इमरान साहब भारत जोड़ो यात्रा का मकसद क्या है? मैंने कहा राहुल गांधी जी ने इस बार बहुत बड़ा टास्क लिया है। वो जानते हैं कि इस देश में जब तक नफरत कम नहीं होगी तब तक भाजपा कम नहीं होगी, इसलिए उन्होंने लंबा टास्क लिया है नफरत कम करने का। कन्याकुमारी से कश्मीर निकले हैं और आप ये पाएंगे कि राहुल जी की उस यात्रा के बाद माहौल बदला है। बदला है या नहीं बदला है बताइए मुझे? बदला है। आज देश में मोहब्बत की दुकानें अलग-अलग सूबों में खुल रही हैं। कर्नाटक में खुली, इतनी शानदार दुकान खुली, प्रधानमंत्री जी जा करके मंचों पर खड़े होकर के धार्मिक नारे लगाते रहे, लेकिन जनता ने नकार दिया। कांग्रेस को प्रचंड बहुमत के साथ जिताया, हिमाचल में जिताया। और अभी ये जो बाई इलेक्शन हुए सात, उसमें अभी तारिक साहब ने बताया ही कि चार इंडिया अलायंस जीता है, तीन भाजपा जीती है। तो मैं बधाई दूंगा भारत जोड़ो यात्रा को आंशिक रूप से या मानसिक रूप से या शारीरिक रूप से जिसने भी रत्ती भर सहयोग किया है वो बधाई का पात्र है। आप बहुत थक चुके हैं, मैं जानता हूं। मैं एक आध शायरी नहीं सुनाऊंगा तो आप धीरे धीरे नाराज होते जाएंगे, क्योंकि भाषण आपने बहुत सुन लिया है, मैं जानता हूं। मैं एक छोटी सी nazm आपको सुनाता हूं, फिर आखिर में एक और nazm सुना करके अगले सात आठ दस मिनट में इस सभा को स्थगित करूंगा अगले किसी प्रदेश में सभा होने के लिए। कि कहां सोया है चौकीदार। थक गए हैं क्या? नहीं थके हैं ना? उधर जो ऊपर हमारे बुजुर्ग बैठे हैं, जो तीसरी मंजिल पे हैं, उनसे भी सबकी शिरकत। हाँ, मतलब बैठ के ताली बजाइएगा, कूदिएगा मत वरना दिक्कत हो जाएगी। कहां सोया है चौकीदार, कहां सोया है चौकीदार। मैं नाम नहीं लूंगा, आप बहुत समझदार लोग हैं, बोध गया के लोग हैं भाई। सारा ज्ञान का बोध तो यहीं आकर के होता है। मुझे लगता है एक बार प्रधानमंत्री जी को भी आना चाहिए इन दिनों। याद है वो नारा? भाइयों बहनों, मेरे हाथ में भारत के देश के खजाने की तिजोरी की चाबी सौंप दो, मैं देश नहीं लुटने दूंगा। ये नारा याद है ना? कहां सोया है चौकीदार, कहां सोया है चौकीदार।
पेट्रोल ने सेंचुरी मार ली, गैस हजार के पार, कहां सोया है चौकीदार, कहां सोया है चौकीदार। वो पिछले दिनों अखिलेश भाई हम सदन में बैठे हुए थे, प्रधानमंत्री जी ने भाषण देना शुरू किया राष्ट्रपति के अभिभाषण के बाद, तो ये बोले कि भाई देखो कैसे ड्रामेटिक तरीके से भाषण दे रहे हैं। तो मैंने कहा देखो कुछ चीजों की तो तारीफ करनी चाहिए। वो भोपाल के एक शायर हैं, उन्होंने कहा है कि वो अब तिजारती पहलू निकाल लेता है, मैं कुछ कहूं तो तराजू निकाल लेता है, मैं इसलिए भी तेरे फन की कद्र करता हूं, तू झूठ बोल के आंसू निकाल लेता है। तो कुछ खूबियां तो हैं, उन खूबियों की तारीफ भी करनी चाहिए। लेकिन मुझे आज तक इस देश में दूसरा व्यक्ति ऐसा नहीं मिला। अभी तारिक साहब से कहा जाए कि आपके साथ पढ़ने वाले जो लोग थे उनमें से कुछ आपके क्लासमेट मिल जाएंगे, तो दो चार आदमी जरूर मिल जाएंगे और वो इनके टच में भी होंगे। अभी अखिलेश भाई से कहा जाए कि आपके साथ ग्रेजुएशन में, पोस्ट ग्रेजुएशन में कौन लोग थे, तो ये भी अपने कुछ दोस्तों के नाम बता देंगे। लेकिन आज तक पूरे देश में दूसरा व्यक्ति नहीं मिला जो ये कहता हो कि मैंने नरेंद्र मोदी के साथ एमए किया है पॉलिटिकल साइंस में, नहीं मिला। और तो और आपका जो प्रोफेशन हो, मैं हिंदुस्तान के किसी इलाके में जाऊं, दस बीस लोग मिलेंगे जो कहेंगे मैंने फला जगह पे आपका Mushaira सुना था। लेकिन आज तक मुझे दूसरा व्यक्ति ऐसा नहीं मिला जो ये कह दे कि मैंने नरेंद्र मोदी जी की बेची गई चाय पी है, नहीं मिला। मैं पंक्तियां पढ़ता हूं, मैं इस वक्त नेता कम शायर की हैसियत से ज्यादा खड़ा हूं, इसलिए शायर को बड़ा अधिकार होता है इन चीजों को सलीके से बोलने का। तो मैं आपको पंक्तियां सुनाता हूं। कहां सोया है चौकीदार, कहां सोया है चौकीदार, कि चाय बेचने वाला पूरा भारत बेच रहा है। ऐसे काम नहीं चलेगा, इतनी कमजोर ताली से काम नहीं चलेगा। गया से उठी आवाज तो दिल्ली तक जानी चाहिए ना। कि चाय बेचने वाला पूरा भारत बेच रहा है, इसी काम में हासिल उसे महारत बेच रहा है। कि रेल बिक गई, तेल बिक गया, बिका हवाई अड्डा, रेल बिक गई। और अगला जो अगला जो मिसरा है ना, उस पे आपको अगर लगे कि हाँ ये ये बात कही जानी चाहिए थी, तो फिर उसी तरह आपकी दुआएं भी चाहिए कि चाय बेचने वाला पूरा भारत बेच रहा है, इसी काम में हासिल उसे महारत बेच रहा है। कि रेल बिक गई, तेल बिक गया, बिका हवाई अड्डा, सब कुछ बिकता देख के खुश हैं अपने जेपी नड्डा।
कि जनता महंगाई की मारी करती हाहाकार, कहां सोया है चौकीदार, कहां सोया है चौकीदार।